सर्दी का मौसम है और मार्केट में काफ़ी सारी हरी भरी सब्जियाँ आ रही तो इन्हीं सब्जियों का इस्तेमाल करके आज हम मिक्स वेजिटेबल पुलाव बनाएँगे। बच्चे हो या बड़े, पुलाव हर किसी को पसंद आता है। आज के इस वीडियो में मैंने काफ़ी आसान तरीके से झटपट ही प्रेशर कुकर में पुलाव बनाकर दिखाया है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कविता और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ restaurant style veg pulao. बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की restaurant style veg pulao की रेसिपी को।
तो ये बढ़िया सा वेज पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल में दो कप बासमती लॉन्ग राइस लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ कटी हुई सब्जियाँ ली है। सब्जियों में मैंने यहाँ पर लिया है कटा हुआ फूलगोभी, गाजर, कटा हुआ आलू, प्याज, थोड़ा सा धनिया पत्ता, हरी मिर्च और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लगभग दो मीडियम साइज़ के टमाटर को भी इस तरह से बारीक कट कर लिया है। आधा कप फ्रेश हरा मटर, मसालों में मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। इसके साथ ही कलर के लिए मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी लिया है। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा और नमक हम स्वाद अनुसार लेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हैं और इसके बाद लगभग आधा कप मैंने यहाँ पर फ्रेश दही का इस्तेमाल किया है। तो अब हम चलते हैं पुलाव बनाने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके प्रेशर कुकर गर्म करेंगे और इसमें लगभग दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बटर लिया है, इसे भी डालेंगे। आप चाहे तो बटर की जगह में देसी घी का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बटर डालने से इसका टेस्ट जो है काफ़ी अच्छे से आता है, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़े से बटर का भी इस्तेमाल किया है। जैसे ही बटर यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, हम इसमें आधा चम्मच जीरा और खड़े मसाले डालकर इसे अच्छे से मिक्स करके फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से लगभग आधे मिनट के लिए हमें मसालों को फ्राई करना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए। जैसे ही मसाले यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च और प्याज डालेंगे। मिर्ची को मैंने इस तरह से लंबे साइज़ में कट करके डाला था। मिला देंगे प्याज और मिर्च को अच्छे से। लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज को हम लगातार चलाते हुए लगभग एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि प्याज जो है यहाँ पर हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद हम बाकी की सब्जियाँ ऐड करेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है। मिला देंगे अदरक लहसुन को अच्छे से। तो देखिए इस तरह से अदरक और लहसुन को भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। जैसे अदरक और लहसुन यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, हम इसमें सभी सब्जियाँ ऐड करेंगे। वेज पुलाव बनाते समय आप सब्जियों का इस्तेमाल अपने पसंद के अनुसार कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से सभी सब्जियों को मैंने ऐड कर दिया है। लास्ट में हम इसमें टमाटर और मटर को भी डालेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने से क्या होता है कि सब्जियां जो है जल्दी सॉफ्ट होती है, इसलिए मैंने यहाँ पर नमक का इस्तेमाल किया है। तो लगभग आधा चम्मच नमक मैंने यहाँ पर डाला था। मिला देंगे नमक को सभी सब्जियों के साथ अच्छे से।
और अब हम सब्जियों को लगभग चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। ध्यान रखें, वेज पुलाव बनाते समय सब्जियों को ओवर कुक ना करें, यानी कि सब्जियों का कच्चापन दूर होने तक ही हमें इसे फ्राई करना है। सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इस तरह से मैं इसके ऊपर दो मिनट के लिए ढक्कन रख दूंगी ताकि सब्जियां जो है जल्दी सॉफ्ट हो जाए। दो मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे। तो देखिए सब्जियां यहाँ पर काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। इसके बाद मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है, इसे भी डालेंगे। एक कम तीखा वाला होता है और इससे कलर भी अच्छा आता है, इसलिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। साथ ही धनिया पाउडर, गरम मसाला। इसके बाद लास्ट में हम इसमें हल्दी डालेंगे और सब्जियों के साथ मसालों को अच्छे से भुनेंगे। इस वेज पुलाव को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ बेसिक मसालों का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो कोई अलग से बिरयानी मसाला वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह बेसिक मसाले डालने से भी ये पुलाव जो है काफ़ी अच्छे से स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाता है। मीडियम फ्लेम पे मसालों को हम लगभग एक मिनट के लिए भुनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन जो है यहाँ पर चला जाए। इसके बाद हम इसमें दही डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग तीन से चार चम्मच दही का इस्तेमाल किया है। ध्यान रखें, वेज पुलाव बनाते समय हमें यहाँ पर खट्टे दही का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, मतलब ताज़े दही का हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है। साथ ही थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे, मिला देंगे धनिया पत्ता को और दही को सब्जियों के साथ अच्छे से। restaurant style veg pulao बनाते समय दही का इस्तेमाल ज़रूर करें, ऐसा करने से आपका पुलाव जो है काफ़ी अच्छे से स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाता है। दो मिनट के बाद आप देखेंगे सब्जी और मसाले यहाँ पर अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसे फिर से एक मिनट के लिए ढकेंगे ताकि मसाले और दही का फ्लेवर जो है इस पुलाव में अच्छे से आ जाए। एक मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे, मिक्स करेंगे फिर से इसे। और अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। चावल को मैंने पहले ही अच्छे से साफ करके लिया था, आप चाहे तो चावल को धोकर भी इसमें डाल सकते हैं। कई सारे लोग जो है पुलाव बनाते समय चावल को पहले 20 मिनट पानी में भिगो के रखते हैं, इसके बाद इसमें डालते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर बिना भिगोए बिना धोए ही इसका इस्तेमाल किया है। इस तरीके से आप वेज पुलाव बनाएंगे तो एकदम बिरयानी जैसे टेस्ट जो है इस पुलाव में आता है। तो एक बार इस तरीके से पुलाव बनाकर ज़रूर देखिए। मिला देंगे सभी चावल को सब्जी और मसालों के साथ अच्छे से। इस तरह चावल को मसालों के साथ मिक्स करने से मसाला की कोटिंग जो है चावल में अच्छे से लग जाती है और इससे हमारा पुलाव जो है बहुत ही अच्छे से बनके तैयार हो जाता है। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो जिस कप से हमने चावल को नापा था सेम उसी कप से मैंने यहाँ पर चार कप पानी का इस्तेमाल किया है। रेस्टोरेंट स्टाइल खिला खिला पुलाव बनाते समय हमें एक कप चावल के लिए दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। मैंने यहाँ पर दो कप चावल लिया था, इसीलिए चार कप पानी डाला है। चावल और पानी नापने के लिए आप कोई भी कप या कटोरी यहाँ पर सेट कर सकते हैं।
साथ ही हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। ध्यान रखें, हमने पहले भी सब्जियों को पकाते समय नमक का इस्तेमाल किया था। मिला देंगे नमक को अच्छे से। और अब हम कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम पे लगभग तीन से चार सीटी आने तक पकाएंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कुकर में सीटी लग चुकी है। तो अब हम कुकर को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे और इसके बाद खोलेंगे। तो देखिए पुलाव यहाँ पर काफ़ी अच्छे से पक चुका है और हर एक चावल आप देख सकते हैं बिल्कुल खिला खिला है। तो अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये लीजिए हमारा super tasty healthy restaurant style veg pulao serve करने के लिए बिल्कुल तैयार है। लंच हो या डिनर, आप इस पुलाव को कभी भी बनाकर खा सकते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी रेसिपी है। तो आप इस वेज पुलाव की रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ मैं आपको एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।